हेलो दोस्तों, मैं harshita और आप देख रहे हैं twins my world care. बहुत सारे लोगों के मन में सवाल तब से ही पैदा होना शुरू हो जाते हैं जिस समय से आप डबल लाइन देखते हैं। डबल लाइन आते ही मन में बहुत सारी खुशियाँ आती हैं, साथ साथ हज़ारों तरह के सवाल, किस तरह से वाइफ का ख्याल रखना है और वाइफ खुद क्या क्या चीज़ें करूँ, क्या क्या चीज़ें नहीं करूँ, कैसे Pregnancy को हैंडल करूँ, क्या होने वाला है मेरे साथ, किस डॉक्टर के पास जाना चाहिए, कौन से डॉक्टर बेस्ट हैं, किन से अच्छी सलाह मिल सकती है, या बहुत सारे सवालों के साथ साथ ये सवाल कॉमनली देखने के लिए मिलता है कि गर्भ में क्या है, लड़का या फिर लड़की। और ये सवाल सिर्फ पति पत्नी नहीं बल्कि घर वाले जितने भी हैं सबके मन में कहीं ना कहीं एक इच्छा कह सकते हैं, क्यूरोसिटी कह सकते हैं, ये ज़रूर आती है। क्योंकि ये कह पाना बहुत मुश्किल है कि नहीं हम लोग जेंडर बायस्ड नहीं है, हमें कोई फ़र्क नहीं पड़ता, ये सब सब कुछ सही बात है। बहुत सारे लोगों की इंटेंशन गलत नहीं होती है, बस एक जानने की इच्छा होती है, लेकिन कहीं ना कहीं ये क्यूरोसिटी मन में ज़रूर आती है। ये जो कंप्लीट नौ महीने का टाइम होता है, अच्छा खासा टाइम होता है, ऐसा कोई दिन नहीं होगा ना जिस समय ये ख्याल नहीं आया होगा। तो ये ख्याल कॉमनली कपल्स के बीच में देखा जाता है कि क्या होने वाला है, क्योंकि अगर कोई हमें सरप्राइज़ देता है, अगर एक इंटेंशन अगर हमें पता चल जाए कि हाँ मे बी शायद वो हमें सरप्राइज़ दे रहा है, तो हम ये सोचने ज़रूर लग जाते हैं कि वो मुझे क्या दे सकता है। तो उसी तरह से आपको अगर भगवान कोई सरप्राइज़ आपके लिए प्लान कर रहे हैं तो आपके मन में ख्याल ज़रूर आता है क्या होगा, लड़का या फिर लड़की। बहुत सारे लोगों के इंटेंशन अच्छे ही होते हैं, लेकिन यही जानने की इच्छा सबके मन में ज़रूर आती है। और इंडिया में देखिए इसका सिलेक्शन करना गलत है या फिर इसको एक क्राइम के रूप में देखा जाता है, क्योंकि आप लोगों को पता है कि कुछ ग्रुप ऑफ पीपल की वजह से ये चीज़ें ख़राब मानी जाने लगी, क्योंकि बहुत सारे लोगों को पहले से अगर पता चल गया कि उनके घर में लड़की है तो वो एबॉर्ट कराने के बारे में सोचते हैं और इनफैक्ट एबॉर्ट भी करा लेते हैं। इस वजह से ये सब कुछ इलीगल इंडिया में हुआ, लेकिन अभी भी विदेशों में ये सब कुछ कॉमन है। आपको ओपनली बता दिया जाता है इन टर्म्स ऑफ आपकी जो भी आपकी अरेंजमेंट है, चाहे शॉपिंग को लेके हो या रूम डेकोरेशन को लेके हो या फिर रिवील पार्टी भी होती है, Gender reveal पार्टीज़ होती हैं बहुत ज़्यादा, तो ये सबसे वो डॉक्टर्स आपको खुद ही बता देते हैं। लेकिन इंडिया में ये सब कुछ इलीगल होता है, तो इस सब का ख्याल ज़रूर रखना चाहिए। और ये सारे जो videos होते हैं जनरली आपको फन वे में बताए जाते हैं, जैसे कि आज मैं आपको placenta के बारे में बताना चाह रही हूँ कि ये placenta जो posterior और Anterior को लेके हज़ारों तरह की बातें ज़रूर उठती हैं। अब ये may be old wife tales के हिसाब से भी हो सकता है, लेकिन मैं आपको ये बता दूं कि जितने भी आपको प्रेडिक्शन मिलेंगे वो कोई भी आपको हंड्रेड परसेंट नहीं बता सकता है, किसी में भी श्योरिटी नहीं होती है। तो बहुत सारे लोगों के मन में सवाल ये आने लगा कि posterior और Anterior placenta को भी देख के आप एक अनुमान लगा सकते हैं। तो ये इसके ऊपर आपको हज़ारों videos मिल जाएंगे, लेकिन कोई भी वीडियो आपको हंड्रेड परसेंट दावा ये नहीं करता है कि शॉर्ट शॉर्ट आपको बेबी बॉय होगा और शॉर्ट शॉर्ट आपको बेबी गर्ल होगी, ऐसा कुछ भी नहीं है। क्योंकि ये पोजीशन जो होती है ये किसी भी केस में, जैसे बहुत सारी लेडीज़ को ये ओपोजिट भी हो गई है, तो कोई भी आपको श्योरिटी नहीं देता है। इनफैक्ट जो डॉक्टर्स पे भी अगर आप बात की जाए, अगर विदेशों की भी बात की जाए, तो आपको बारह हफ्ते के पहले तक आपको जेंडर कोई श्योरिटी नहीं बता सकता है।
इनफैक्ट आपके सेकेंड ट्राइमेस्टर या थर्ड ट्राइमेस्टर में जैसे जैसे बेबी डेवलप होता है उस हिसाब से डॉक्टर आपको क्लियर कट बता देते हैं। अराउंड 16 टू 20 वीक्स के बाद आपको जेंडर का पता चल जाता है। अगर अल्ट्रासाउंड की मैं बात करूं, उसके पहले बहुत सारे ऐसे टेस्ट होते हैं, मे बी अगर जेनेटिक अगर आप टेस्ट कराते हैं तो वो आपको अर्ली Pregnancy में भी आपको पता चल जाएगी, लेकिन ऐसे कोई एज सच आपको अल्ट्रासाउंड से कोई भी आपको डिटेक्ट नहीं कर सकता है। लेकिन ये बातें जो Anterior और Posterior वाली कहाँ से आई हैं, इसके पीछे आपको छोटी सी इन्फॉर्मेशन देना चाहूँगी कि एक रामजी थ्योरी करके है, उसके ऊपर सेपरेटली मैंने videos बनाए हैं, तो वहाँ से लोग को रिलेट कर रहे हैं कि Anterior का मतलब होता है बेबी बॉय होना और Posterior का मतलब होता है बेबी गर्ल होना। बट अगेन मैं आपको यही बात बोलूँगी कि बहुत सारे जितने भी रिसर्चेस हुए हैं जहाँ पर प्रेग्नेंट लेडीज़ को ये सारे जो रिसर्चेस करके बताया गया है, तो एक कॉमन आउटकम जो निकला था वो 95% केसेस में सही हुए थे, बट फिर भी 5% तो वेरिएशन होती है, तो आप कुछ भी नहीं कह सकते हैं कि Anterior का मतलब बेबी बॉय होता है। रामजी थ्योरी भी बहुत हद तक एफिशिएंट है, लेकिन फिर भी वो बहुत ज़्यादा 100% श्योरिटी नहीं देते हैं। रामजी थ्योरी की जो video है आपको आई बटन पे दे दूंगी, जाके ज़रूर देख लीजिएगा। अब रही बात ये जो placenta होती है, इसका एक्चुअल वर्क क्या होता है, ये क्या चीज़ें होती हैं, इसका जेंडर से किसी भी तरह का कोई कनेक्शन नहीं होता है। इनफैक्ट ये एक मीडिएटर है। लाइक like अगर माँ और बच्चे के जो जोड़ने का जो काम करती है वो placenta करती है। जैसे माँ के शरीर का जो ये जैसे यूटेरस का जो पार्ट है वहाँ पर placenta अटैच होता है और ये placenta से लगा हुआ अम्बिलिकल कॉर्ड जो बच्चे की नाभि तक जुड़ा होता है, तो ये एक जुड़ाव का काम करती है, एक ब्रिज का काम करती है, जहाँ से जो माँ जो भी खाना पीना खा रही हैं, जितने भी न्यूट्रिएंट्स वो ले रही हैं, वो सब कुछ आपके बेबी तक पहुँच रहा है। और जो बेबी है जहाँ पर वो जितने भी वेस्ट प्रोडक्ट जो बना रहा है ड्यूरिंग Pregnancy, वो सब कुछ माँ के शरीर में वो आउट करता जाता है थ्रू अम्बिलिकल कॉर्ड। तो बस उसका वही काम है। और रही बात Anterior और Posterior को लेके, तो बहुत ज़्यादा मिथ्स फैले हुए हैं, तो प्लीज़ सब पे बिलीव मत करिए, क्योंकि 100% कोई भी श्योरिटी नहीं है। और एक इंपॉर्टेंट सूचना आपको देना चाहूँगी कि जितने भी placenta के पोजीशन होते हैं वो बहुत सारे तरह के होते हैं, इनफैक्ट चार तरह के होते हैं। उसके ऊपर बाद में मैं सेपरेटली videos बनाऊंगी, लेकिन उसका जेंडर से किसी तरह का कोई कनेक्शन नहीं है। आपको ये video अगर इन्फॉर्मेटिव लगी होगी तो लाइक कर दीजिएगा, अपने दोस्तों के साथ मेरे चैनल को शेयर करना मत भूलिएगा। मेरा एक और चैनल है जिसका नाम है twins my world, तो प्लीज़ वहाँ पर भी ज़रूर विजिट करें, आपको काफ़ी इन्फॉर्मेटिव videos ज़रूर मिलेंगी। Thank you so much for watching twins my world.